दोस्तों कैसे हैं सब में लोग आशक करते हूं अच्छे ही होंगे चलिए आज फिर आपके लिए बॉलिवूड की कुछ और इंट्रेस्टिंग स्टोरीज लेकर आई हूँ आई होप आपको पसंदा है 41 सल की वो हिरोईन जिसे फिल्मों से निकाल देते थे डारेक्टर हाँ भी होते थे अक्टरस अब है 650 करोड की मालकिन आज के दोर की भारती फिल्म इंडस्ट्री में वैसे तो जादतर वही स्टार्स बनते हैं जिनके पेरेंट्स या कोई रिलेटिव अभिनेता रहता है हालकि ऐसा सौफ फिजदी नहीं क्योंकि इंडस्ट्री ऐसे भी कही स्टार हैं जो सेल्फ एड एक्टर है और उनका स्टार्डम देश विदेश में फैला हुआ है इस टॉपिक में एक ऐसी भारती नित्री की बात कर रहे हैं जो हॉलिवूड में अपने अभने का पर्चम लेकिन एक वक्त ऐसा भी तब कि उस पर निर्देशक चिलाते थे इतना ही नहीं कई दफाव से फिल्मों से निकाल भी देते लेकिन आज वो हॉलिवूड स्टार बन गई हैं दरसल हम जिस हिरोईन के बारे में बात करें उन्हें बेशक किसी परीचे के जरूरत नहीं है वे इस अबनेत्री को कई दफा बेहत कठिन समय का सामना भी करना पड़ा है जब निर्देशक उन पर चिलाते थे और उने फिल्मों से बाहर निकाल देते थे लेकिन उसने हार नहीं मानी वो मजबूत ही और अपने गलतियों से सीखी अब वो कई फिल्मों के लिए और फिल्म पहली पसंद भी आएक है दिखाते हुए कि कड़ी महनद से सपनों को साकार किया जा सकता है और उस हिरोईन का नाम है प्रेंक चोप्ड़ा जी हां वो प्रेंका चोप्ड़ा है जिनों ने लंबा संघर्स किया बोग हीं इंडिया के साथ एक नए साक्षत ढार में कि थे नह उतना ही कम सीखेंगे। अबिनेतरी का कहना है कि इतनी मुश्किलों का सामना करने के बाद मैंने खुद के लिए आतमि श्वास को बढ़ाया , मैंने सीखा कि असफलता के बाद आप को करते हैं वही आपको बनाता है। प्रेंका चोपड़ा हाली में जी ओ मामी मुंबई फिल्म फेस्टिबल 2023 में उपस्ते उती जहां वो मास्चर क्लास सत्र के लिए अभिनेतरी भूई पैटनेकर के साथ सामिल होई थी अपनी बाचीत पे उन्होंने एक उधारन साजा किया है कि जहां एक मेल कोस्टा ने सीन और फिल्म पर हाबी होने की कोशिश की थी प्रेंका ने इस बात पर जोड दिया था कि वो इस तरह के बदमाशी वाले वहवार का समर्थर नहीं करती है और इसमें सामिल नहीं होने का विकल्प चुनती है अभिनेतरी ने कहा है मेरे साथ हुआ है शूटिंग रुक गई थी यह एक एका लाप था मैं उस व्क्ति का न इसलिए मैं आखिरकार फिल्म निर्माता के पास गई और उनसे कहा मैं उस एक्टर की प्रिशंसा करते हूं जिसके साथ काम कर रहे हूं लेकिन यह मेरे वास्त में कठेने मुझे अपने को को स्टार को यह सुनने की जरूरती कि मैं अपनी लाइन कैसे कर रही हूं अभिनेत के पास वह सब कुछ है जिसकी वह हगदार है और उनकी कुल संपत्ति अब 620 करोड रुपे है एक तालिस साल की वह रोईन जिसमें फिल्मों से निकाल देते थे डारेक्टर हाभी होते थे अक्टरस अब फिलाल वह 650 करोड रुपे के मालके ने आपको स्टोरी कैसी लगी क कमेंट में जरूर बताइएगा अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूले दन्यवाद आपका दिन सुबों नमस्कार